एक शब्द है निर्देश देना। तो स्टूडियो में निर्देश देना का हिंदी में क्या अर्थ और मतलब होता है और इंग्लिश में क्या अर्थ और मतलब होता है, दोनों में जानेंगे। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में शब्द को यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं क्या मतलब होता है निर्देश देना का। देखिए, निर्देश देना का अर्थ या मतलब होता है सिखाना, पढ़ाना, हिदायत देना, शिक्षा देना, शिक्षित करना, प्रशिक्षण, प्रशिक्षित करना, समझाना, बताना, तंबीह करना, मतलब निर्देश देना। इंग्लिश में निर्देश देना का अर्थ और मतलब होता है order, command, direct, tell, give the order to, teach, schoolgive lessons to, coach, train, educate, upskill, tutor and it is. मतलब और भी इंग्लिश में इसके शब्द हो सकते हैं निर्देश देना के। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में समझते हैं शब्द को अच्छी तरह से। जैसे बोलेंगे आम बोलचाल में तो इस तरह से शब्द का प्रयोग करेंगे हम लोग कि दूसरों को निर्देश देना आसान है, मतलब इंग्लिश में it is easy to instruct others. दूसरा एग्जाम्पल एक परमेश्वर हमारा मार्गदर्शन करता है तथा हमें निर्देश देता है, मतलब इंग्लिश में God guides us and instructs us. ठीक है, तो मैंने आपने निर्देश देना शब्द को हिंदी और इंग्लिश में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.